क्या आप क्रिसमस के लिए तैयार हैं? अगर मैं आपसे यह सवाल पूछूं तो आप कहेंगे अभी तो नवंबर खत्म भी नहीं हुआ है, जल्दी क्या है? क्रिसमस का नाम सुनते ही आपके मन में क्या आता है? म्यूजिक, डेकोरेशन, पार्टी करना, नए कपड़े और जूतों की शॉपिंग, क्रिसमस ट्री सजाना, क्रिब बनाना, गिफ्ट लेना और देना, अलग अलग पकवान या कुसवार बनाना और ना जाने क्या क्या। क्रिसमस के पहले के चार रविवार को Advent या फिर आगमन काल कहा जाता है। उसके दो उद्देश्य हैं। उसका पहला उद्देश्य है कि क्रिसमस के लिए खुद को तैयार करना, यीशु के पहले आगमन के सेलिब्रेशन के लिए तैयारी करना। क्या गाने सुनने से आपके christmas preparation में मदद मिलती है? कभी कभी तो ऐसा होता है कि लोग क्रिसमस के पहले इतना म्यूजिक सुनते हैं और इतना डेकोरेशंस करते हैं, पर जैसे ही क्रिसमस का टाइम होता है आध्यात्मिक तैयारी करना भूल जाते हैं। फिर लगने लगता है कि काश हम Advent में क्रिसमस की तैयारी कुछ अच्छे से कर पाते। अगर म्यूजिक सुनने से या डेकोरेशन करने से आपको क्रिसमस की तैयारी करने में मदद मिलती है तो उसे कंटिन्यू कीजिए, अगर नहीं तो कुछ चेंज कीजिए। आगमन काल का महत्व क्या है? जैसे मैंने पहले भी कहा, दो उद्देश्यों से आगमन काल मनाया जाता है। पहला, यीशु के पहले आगमन का सेलिब्रेशन या क्रिसमस की तैयारी करना, जो हम हर साल 25 दिसंबर को मनाते हैं। पर आगमन काल का दूसरा उद्देश्य यीशु के पुनरागमन के लिए तैयारी करना भी है। हमें कोई आइडिया नहीं है कि यीशु का पुनरागमन कब होगा। जैसे यीशु ने पहले भी कहा है, उस दिन और उस घड़ी के विषय में कोई नहीं जानता, न तो स्वर्ग के दूत और न पुत्र, केवल पिता ही जानता है। हमें नहीं पता कि क्या यीशु हमारे मरने से पहले लौट कर आएंगे। मेरा कहने का यह मतलब है कि हम इंसान मुश्किल से सौ साल के आसपास जीते हैं। मतलब हम सब कभी ना कभी तो मरेंगे। चाहे यीशु का दूसरा आगमन हमारे लाइफ टाइम में हो या हम मरकर उनके पास जाएं, वो हमारा पर्सनल यीशु का दूसरा आगमन होगा। अगर आगमन काल यीशु के पहले आगमन और दूसरे आगमन की तैयारी है तो क्यों ना हम इसे थोड़ा हटकर आचरण करें। उसे सिर्फ क्रिसमस की तैयारी करने की जगह हमारे मरने के पहले की तैयारी की तरह आचरण करें तो क्रिसमस तो हर साल की तरह इस साल भी 25 दिसंबर को ही है। अगर हम ऐसा इमेजिन करें कि 25 दिसंबर को हम मरने वाले हैं, क्या हम उसके लिए तैयार होंगे? जब बात क्रिसमस की तैयारी की आती है, अगर हम चाहे तो ही तैयार रह सकते हैं।
जैसे शॉपिंग करना, घर को डेकोरेट करना आदि। अगर हम तैयारी क्रिसमस के पहले से ही शुरू करें तो ही वो क्रिसमस के दिन पूरी होती है। यही बात हम हमने डेथ पर या फिर यीशु से, पिता परमेश्वर से और पवित्र आत्मा से फेस टू फेस मुलाकात करने से हम रिलेट कर सकते हैं। अगर हम उस पल के लिए अभी से तैयारी करें तो ही उस पल के आते आते हम पूरी तरह से तैयार होंगे। अगर मैं 25 दिसंबर को मरने वाली हूँ तो मैं आगमन काल में कैसे जीऊँगी जबकि मुझे पता होगा कि 25 दिसंबर मेरे लाइफ का आखिरी दिन होगा। दिसंबर 25 को मैं यीशु से फेस टू फेस मुलाकात करूँगी। तब सांसारिक चीजें जैसे शॉपिंग करना, क्रिसमस म्यूजिक सुनना या डेकोरेशन करना उतना ज़रूरी नहीं लगता। तब हमें समझ आता है कि आगमन काल का अर्थ क्या है। आगमन काल का उद्देश्य गिफ्ट्स को रैप करके रखना, क्रिसमस पार्टी में दोस्तों और रिश्तेदारों को इनवाइट करना नहीं है, बल्कि हमें यीशु से होने वाली फेस टू फेस मुलाकात के लिए तैयारी करनी है। तो इस साल आगमन काल में कुछ अलग करते हैं। इस आगमन काल को इस दृष्टिकोण से देखते हैं कि 25 दिसंबर हमारा इस दुनिया में आखिरी दिन है। तो आगमन काल के पहले हफ्ते में क्या करेंगे? शायद थोड़ा ज्यादा प्रे करेंगे। शायद हम अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को मिलना पसंद करेंगे जिनसे मिलकर काफी समय हो गया या जिनसे सालों से बात नहीं की। जमीन, जायदाद या पैसों के लिए हमारे किसी परिवार वाले के साथ मनमुटाव है तो उन्हें क्षमा करने का और उनसे माफी मांगने का टाइम है जिनका दिल हमने दुखाया है। ऐसा कौन सा पाप है जो हमें स्वर्ग जाने से रोक सकता है? उन सारे पापों को त्याग देना है। तो आप इस साल आगमन काल में ऐसा क्या करने जा रहे हैं जिससे आप दिसंबर 25 को यीशु से फेस टू फेस मिलने से आपको कोई रोक नहीं सकता? तो तैयारी करते हैं क्रिसमस के लिए और मरने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।